हेलो स्टूडेंट, आप सब कैसे हैं? मुझे आशा है कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। prashnawli 1.2 जो कि एनसीईआरटी बुक से है, क्वेश्चन नंबर टू का सॉल्यूशन हम लोग कर रहे थे, जिसमें से एक और दो का सॉल्यूशन कर चुके हैं और क्वेश्चन नंबर थ्री इस वीडियो में हम लोग सॉल्यूशन करेंगे। जैसे कि यहाँ पे लिखा है कि 336 और चौवन का हम लोग जो है एलसीएम और एचसीएफ ज्ञात करना है और देखना है कि दोनों को जांच भी करना है कि दोनों संख्याओं का गुणनफल बराबर एचसीएफ गुणे एलसीएम होता है कि नहीं है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे लिख लेंगे, एक्सरसाइज लिख लेते हैं सबसे पहले कि एक्सरसाइज कितना है 1.2 और ये जो है क्वेश्चन नंबर है आपका, क्वेश्चन यहाँ पे लिख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर टू का क्वेश्चन नंबर थ्री है, ठीक है। टू का कितना है, थ्री है, जो कि यहाँ पे क्वेश्चन में लिखा है ये वाला तीन सौ छत्तीस, तीन सौ छत्तीस और और आपका लिखा है चौवन, चौवन, ठीक है। इसका अब हम लोग हल करेंगे। तो हल करते समय सबसे पहले 336 का हम लोग गुणनखंड निकालेंगे। तो गुणनखंड निकालेंगे 336 का, तो दो से निकलेगा, तो यहाँ पे दो से काटेंगे तो एक सौ अड़सठ बार में कटेगा, फिर दो से करेंगे तो आपका ये चौरासी बार में कटेगा, फिर दो से करेंगे तो ये आपका बयालीस बार में कटेगा, फिर दो से करेंगे तो ये आपका इक्कीस बार में कटेगा, और फिर अब जो है हम लोग को तीन से करना पड़ेगा, ती, तीन सात इक्कीस। अब सात जो है स्वयं एक और अपने आप से करता है तो यहीं पर रहने देंगे। ये 336 को यहाँ लिखेंगे ये वाला, क्योंकि 336 का हम लोग गुणनखंड किए हैं, तो 336 बराबर कौन कितना गुणनखंड है, दो, दो गुणे फिर कितना है दो, तो दो, फिर दो, तो दो गुणे लिखेंगे, फिर दो है तो फिर दो, और फिर कितना है तीन, तो यहाँ पे तीन लिखेंगे, और फिर कितना है सात, तो सात लिखेंगे। इसमें देखिए कितना है, चार गो दो है, चार गो दो लिखे हैं, तीन एक है तीन लिखे हैं, और सात एक है सात लिखे हैं, ठीक है। उसके बाद जो है हम लोगों को इसका जो है क्या करना है, फिर उसी तरह चौवन का भी करेंगे। कितना का, चौवन का करेंगे, तो चौवन का गुणनखंड निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे जैसे ही चौवन का गुणनखंड निकालेंगे तो इसको कितना आता है, इसका गुणनखंड देख लेते हैं। तो चौवन का दो से काटेंगे तो कितना आएगा आपका, दो से जब भी काटेंगे तो सत्ताईस दूना चौवन हो जाएगा। अब सत्ताईस जो है आपका तीन से कटेगा, तो तीन से काटेंगे तो नौ तीन का सत्ताईस, और फिर तीन से काटेंगे तो तीन तीन का नौ। अब इसी को भी हम लोग यहाँ लिख लेंगे, चौवन बराबर कितना है गुणनखंड दो, गुणनखंड फिर कितना है तीन तो तीन, और फिर कितना है तीन तो तीन, और फिर कितना है तीन तो तीन। अब इसमें हम लोग एच सी एफ निकालने के लिए क्या करते हैं, गुणनखंड विधि में एच सी एफ निकालने के लिए हम लोग जोड़ा लगाते हैं। तो चलिए हम लोग एक बार जोड़ा लगा लेते हैं। तो ये दो और दो ऊपर भी है और नीचे भी है, ऊपर नीचे जोड़ा लगता है हमेशा, ये नहीं कि इसी में से आप जोड़ा लगा लीजिएगा, ठीक है। तो आप लोग ऊपर नीचे लगाना है। तो ये दो दो लग गया। अब फिर ये तीन है तो तीन इसमें देखेंगे कहाँ है, यहाँ है, तो इस तीन को और इस तीन को भी लगा सकते हैं, या एक तीन इस तीन को इस तीन को, तो यहाँ पे नज़दीक में है इसलिए हम लोग ये तीन लगा देते हैं। अब जो है तीन है इसमें, पर इसमें तीन नहीं है तो जोड़ा नहीं लगेगा। इसमें दो है पर इसमें दो नहीं है तो जोड़ा नहीं लगेगा। इसमें सात है, इधर सात नहीं है तो इसलिए जोड़ा नहीं लगेगा। अब जो जो जोड़ा लगा है उसमें से एक कोई लिखेंगे, जैसे ये दो में से दो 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 गो है तो एक दो लिखेंगे और फिर गुणा ये तीन है तो तीन में से एक तीन लिखेंगे। अब इसका दो तीन कितना हो जाएगा छः। अब जो है छः हो गया तो एच सी एफ हमारा हो गया सिक्स, ठीक है। अब हम लोग को निकालना है एल सी एम, ठीक है। जब एल सी एम निकालेंगे तो एल सी एम जो है हम लोग इसका कर लेते हैं। तो एल सी एम कितना होगा, जो हम लोग बाहर है घेरा से उसको लिखेंगे। तो एक दो तीन, दो का कितने बार है तीन बार, तो दो गुणे दो गुणे दो, और फिर उसके बाद सात है तो सात, फिर इसमें देखेंगे तीन है तो गुणे तीन, और फिर तीन है तो गुणे तीन, ठीक है। अब जो है जो एच सी एफ आया है, जैसे सिक्स आया है तो इसे लिख सकते हैं डायरेक्ट, या ये दो गुणे और फिर कितना है तीन, तो तीन लिख देंगे, ठीक है। तो उससे बेहतर होगा कि आप जो है डायरेक्ट ये जो एच सी एफ आया है सिक्स तो सिक्स लिखे, और उसके बाद जब हम इसका गुणा करेंगे तो हमारा अब जैसे जो है हम लोग क्या किए, ये सभी को लिख दिए, और ये दो गो तीन था तो दो गो तीन लिख दिए हैं, और एच सी एफ हमारा सिक्स था तो सिक्स लिख दिए हैं। अब इसको हम लोग गुणा किए तो हमारा टोटल आ गया यहाँ पे तीस चौबीस, ठीक है, तीस चौबीस आ गया। अब इसके बाद जो है हम लोग एच सी एफ निकाल लिए हैं, एल सी एम निकाल लिए हैं। तो क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि जांच कीजिए, जांच करना है हम लोग को कि यहाँ पे जांच के लिए बोल रहा है दोनों संख्याओं का गुणनफल बराबर एच सी एफ गुणे एल सी एम। तो दोनों संख्याओं का गुणनफल हिंदी में लिखते हैं या इंग्लिश में हम लोग लिख सकते हैं एन वन गुणे एन टू बराबर क्या है H C F H सी एफ गुणे एल सी एम, ठीक है। तो इस तरह से भी हम लोग लिख सकते हैं। अब एन वन कौन है और एन टू कौन है, तो ये है आपका एन वन, ठीक है, ये एन वन है और ये जो है आपका एन टू है, ठीक है, जो बाद में है उसे एन टू मान सकते हैं, ठीक है। अब जो है तीन सौ छत्तीस, तो एन वन कितना है तीन सौ छत्तीस और गुणा है तो गुणा, और एन टू कितना है चौवन, तो चौवन यहाँ पे लिखेंगे, फिर बराबर है तो बराबर एच सी एफ हमारा कितना है छः, तो छः लिखेंगे, फिर गुणा है तो गुणा एल सी एम हमारा आया है तीस चौबीस तीस चौबीस। अब इस साइड का इस साइड गुणा करेंगे और इस साइड का इस साइड गुणा करेंगे। जब हम लोग दोनों को गुणा करेंगे, गुणा करने पर इस साइड का हम लोग गुणा करेंगे तो हमारा आएगा अठारह तीन सौ चौवालीस, ठीक है, सॉरी यहाँ पे गुणा करेंगे तो हम लोग का आएगा अठारह एक सौ चौवालीस, एक साइड हो गया और फिर बराबर है तो बराबर, और फिर इस साइड का हम लोग गुणा करेंगे तो भी आएगा हमारा अठारह एक सौ चौवालीस, तो दोनों साइड बराबर हो गया है। तो ये दोनों साइड क्या हो गया आपस में बराबर हो गया, तो इसलिए हम लोग यहाँ लिखेंगे इसलिए L C sorry L H S बराबर आर एच एस, दोनों साइड बराबर हो गया, इसलिए हम लोग लिख देंगे एल एच एस बराबर आर एच एस, प्रूव्ड हो गया कि दोनों क्या है बराबर है। तो इस तरह से आपको क्वेश्चन पूरा सोल्व हो गया है। अगर आपको समझ आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।